नमस्ते, welcome to our channel. जैसा कि आप ये देख सकते हैं, ये मैंने फैब्रिक ले रखा है, ये मेरा लाइनिंग का फैब्रिक है जो कि कॉटन का था और ये हमारा ब्लाउज़ का मेन फैब्रिक है। तो आज मैं आपको बैक वाले पार्ट की cutting और stitching बताऊंगी बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में। तो आइए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं आपको ब्लाउज़ की बैक नेक की और बैक पार्ट की cutting और stitching बताऊंगी। तो सबसे पहले हम इसका शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर का हाफ लेना है। तो शोल्डर का हाफ में लिया five and half five inches और यहाँ से हम लेंगे आर्म होल सिक्स इंचेस। आपके जितने भी आर्म होल हो उसके अकॉर्डिंग आप निशान लगा सकते हैं। तो मैंने सिक्स इंच लिया है। इसके बाद हम इसके बॉस लाइन की मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट का फोर प्लस टू इंच रखने हैं। आपकी जितनी भी चेस्ट हो उसमें टू प्लस कर दीजिए फोर से डिवाइड करने के बाद। तो इस तरह से आपको मेज़रमेंट मिल जाएगा। तो इसके बाद हम इसके वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो वेस्ट का फोर प्लस टू इंचेस रखने हैं, लेकिन इसमें हम वन इंच रखेंगे एक्स्ट्रा जो कि डार्ट में चला जाएगा। तो ऊपर और नीचे दोनों का सेम मेज़रमेंट आएगा। और हमने लेंथ रखी है फोर्टीन इंचेस रखी है जो कि ब्लाउज़ की लेंथ रहेगी। तो देखिए इस तरह से हम ये लाइन ड्रॉ कर देंगे। इसके बाद हम इसके यहाँ से लेंगे वन पॉइंट फाइव इंच जो कि आर्म होल की गोलाई का शेप देने के लिए काम आएगा। आप चाहें तो फ्रेंच कर्व की हेल्प से भी आप निशान लगा सकते हैं, जैसा कि मैं फ्री हैंड निशान लगाया है मैंने। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से हम डार्ट डालनी है, डार्ट नहीं मतलब यहाँ से हम लेंगे थ्री पॉइंट फाइव इंच लेंगे जो कि हमें डिज़ाइन बनाने के लिए चाहिए होगा। तो यहाँ से थ्री पॉइंट फाइव आप चाहें तो फाइव इंच भी ले सकते हैं। इसके बाद देखिए इस तरह से निशान लगा लिया। अब हम इसके नेक लाइन की मार्किंग करेंगे। तो आप चाहें तो फाइव इंच या फिर फोर एंड हाफ इंच भी रख सकते हैं इसकी जो नेक की जो विड्थ रहेगी। बट मैं ये नेक छोटा बना रही हूँ तो यहाँ से मैं लूँगी टू एंड हाफ इंच पे इस तरह से हमने निशान लगा लेना है और वन इंच का हम रखेंगे इसमें डेप्थ इसकी रखेंगे। ये देखिए इस तरह से निशान लगा के हमने इसमें राउंड सा शेप दे देना है, कुछ इस तरह से हम शेप देंगे इसमें। इसके बाद जो आप नीचे साइड पे जो निशान देख रहे हो उसमें वहाँ तक हमें इसे डिज़ाइन को मिलानी है। आप चाहें तो वी शेप में मिला सकते हैं या फिर आपको जैसे भी बनानी हो आप उस तरह से बना सकते हैं। मैं इसमें इस तरह से थोड़ा सा राउंड सा शेप दे के बनाऊंगी। आप चाहें तो सीधा we type में भी बना सकते हैं। जो निशान हमने लगाया था उस पर ही हमें वी से शेप भी दे सकते हैं।
जो डिज़ाइन है वो अपने अकॉर्डिंग आप निशान लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें शेप ड्रॉ कर लिया है। ये ऊपर साइड पे मैं इसके शोल्डर टू आर्म होल पे हाफ इंच डाउन एक निशान लगा दूंगी तिरछी लाइन पे इस तरह से। तो देखिए इस तरह से ओवरऑल मैंने मार्किंग इसकी कर चुकी है। अब देखिए अगर आपको वी नेक चाहिए तो आप वी नेक भी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने इस तरह का शेप दिया है। अगर आपको डोरी लगानी है तो आप उस तरह से रहने दीजिए। अगर आप यहाँ पे आई हुक पट्टी बनाना चाहते हैं तो आप इस तरह से वन इंच का गैप देते हुए इस तरह से शेप दे सकते हैं। तो देखिए इस तरह से ओवरऑल मैंने मार्किंग कर ली है। अब मैं इसकी cutting कर लूँगी। तो देखिए इस तरह से मैंने आर्म होल की cutting कर ली है। इसके नेक साइड की भी मैं cutting कर लूँगी।
ये देखिए कट कर लिया और ये जो यहाँ साइड से था, इधर साइड भी मैं कट कर लूँगी और ये जो हमारा डिज़ाइन हमने बनाई है उसकी भी मैं cutting कर लूँगी। आप चाहे तो पेपर पेस्टिंग की हेल्प से भी आप इसमें बना सकते हैं नेक को। यहाँ से मैं कट कर दूँगी क्योंकि यहाँ पे मुझे आई हुक पट्टी बनानी है। तो देखिए इस तरह से मैंने ये अपने बैक पार्ट की cutting कर ली है। ये देखिए इस तरह से ये था हमारा पीस जिसको मैंने कट करने के बाद ये इस तरह से मिला है। मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो देखिए ओपन होने के बाद ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। आप बिल्कुल देख सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है और बिल्कुल ट्रेंड में है। तो आप भी इस डिज़ाइन को ज़रूर बनाइएगा। तो देखिए जो हमारा मेन फैब्रिक था इस पर मैं रख के इसे पिनअप कर लूँगी। देखिए मैंने पिनअप करके इसकी cutting भी कर ली है। अब हमें इसमें stitching करनी है। तो देखिए इसके सिर्फ शोल्डर साइड पे हमें स्टिच नहीं करना है, बाकी हमें पूरा इसे स्टिच कर लेना है। और जहाँ पे हमें आई हुक पट्टी बनानी है वहाँ साइड हमें स्टिच नहीं करेंगे, बाकी हम सारा स्टिच करेंगे इसको चारों तरफ से। और इस तरह से स्टिच करने से ये फ़ायदा होगा कि जो आपके थ्रेड वगैरह है वो नज़र नहीं आएंगे और जो फैब्रिक है वो अच्छा मतलब नहीं दिखेगा वो भी। देखिए इस तरह से मैंने स्टिच कर लिया है। अब मैं इसमें छोटे-छोटे कट लगाऊंगी। इसमें बिल्कुल छोटे-छोटे कट लगाने हैं, बिल्कुल ध्यान से कट करना है आपको, थ्रेड नहीं कटना चाहिए, आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो हम इसके आर्म होल पे, नेक पे, सब जगह पे जहाँ पे हमने स्टिच करा था, जहाँ पे राउंड्स हैं वहाँ पे हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे। जिस तरह से मैं इसमें छोटे-छोटे कट लगा रही हूँ ऐसे मैं दोनों फैब्रिक में कट लगा दूँगी। कट लगाने के बाद इसे हमें टर्न करना है। तो देखिए मैंने ऊपर साइड शोल्डर के साइड पे हमें स्टिच नहीं किया था, तो वहाँ से मैं इस फैब्रिक को सीधा करूँगी। तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं यहाँ से मैं फैब्रिक को सीधा करूँगी तो बिल्कुल आसानी से ये सीधा हो जाता है, इसमें प्रॉब्लम भी नहीं होती है। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बता के रखा है कि इस तरह से आप फैब्रिक को कैसे सीधा कर सकते हो, तो आप वहाँ से भी अगर इसे फॉलो कर सकते हो। मैंने यहाँ पे भी स्पेशली आपको दिखा दिया है कि कैसे मैंने इसे सीधा किया है। ये जो साइड का जो कॉर्नर था जहाँ पे हमें आई हुक पट्टी बनानी थी तो वहाँ पे जगह कम था, तो आप किसी नुकीली चीज़ की हेल्प से आप इसे बिल्कुल बाहर को निकाल सकते हैं। बहुत आसानी से ये सीधा हो जाता है। तो देखिए यहाँ से भी मैंने इसे सीधा कर लिया है। ऐसे ही मैं जो दूसरा वाला पार्ट था हमारा उसे भी मैं ऐसे ही रख के सीधा कर लूँगी। शोल्डर साइड से हमने इसे रखा था छोड़ के, फिर वहाँ से हमने इसे सीधा कर लेना है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्रेस the bell icon, जिससे आपको मेरी अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो देखिए इस तरह से मैंने ये वाला पार्ट भी सीधा कर लिया है। और तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे भी देखिए यहाँ से भी मैंने इसे सीधा कर लिया है तो इस तरह से मैंने ये दोनों पीस को सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद इस पर हम आयरन कर देंगे तो ये बिल्कुल अच्छा सा लुक इसका आएगा। तो मैं इस पर आयरन करके आपको पूरा इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से ये इसी तरह से आएगी, यहाँ पे ऊपर आई हुक पट्टी बनेगी और नीचे साइड पे हम डोरी अटैच करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने आयरन करने के बाद ये कुछ इस तरह से इसका लुक आएगा। तो देखिए डोरी हमने ये जो लेस ले रखी है इसके हम नेक पे से अटैच करेंगे और इसके बॉटम साइड पे भी हम अटैच करेंगे। तो मैं आपको इसे अटैच करके बस दिखा देती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने लेस ले रखी है, लेस को हम इसके नेक के साइड से अटैच करना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ से हम करेंगे, यहाँ पे हमें आई हुक पट्टी बनानी है। तो आई हुक आई हुक वाली पट्टी मैंने बना के ऑलरेडी रेडी कर ली थी। तो इसके अब पहले अगर आपको आई हुक पट्टी बनानी है तो आप पहले उसे बना के रेडी कर लीजिएगा, फिर उसके बाद इस पर आप लेस वगैरह जो भी लगानी हो आपको लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ से हमें रखते हुए पूरा लेस के ऊपर हमें निडल को रखेंगे और इसको बिल्कुल आराम से और धीरे धीरे लगा के लगा लेना है ये पूरे हमें नेक के ऊपर। तो देखिए इस तरह से हमें पूरे नेक पे अटैच कर लेना है और हम इसके बॉटम साइड पे भी अटैच कर लेंगे। अगर आप मोटी लेस भी लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, या फ्रिल वगैरह भी अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। बहुत ही अलग और डिफरेंट लुक आएगा इसका। तो मैंने पतली सी लेस ले रखी है रेड कलर की ही मैच करते हुए अपने ब्लाउज़ के साथ इसको मैं लगाऊंगी। इसके राउंड पे हमें लेस को इस तरह से थोड़ा सा टर्न करके लगाना है। निडल आप उठा लीजिए इस तरह से और यहाँ से फैब मोड़ देंगे हम लेस को, फिर बराबर से रखते हुए हम इसमें लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमें लगा लेनी है लेस को किनारे तक। तो देखिए मैंने यहाँ लगा लिया है। देखिए यहाँ किनारे तक हम इसे अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद ये जो एक्स्ट्रा लेस है हम इसे कट कर देंगे और नेक के साइड पे भी हम इसे लगा लेंगे। तो दोनों पीसेस को मैं रेडी करके आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने ये लगा दिया है और आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ इसमें लेस लगी हुई है। ऊपर साइड पे भी मैंने लेस लगा ली है। देखिए ये दोनों पीसेस पे मैंने लेस लगा के रेडी कर लिया है। ये ऊपर साइड पे हम आई हुक पट्टी बनाएंगे और नीचे साइड पे हमें लेस लगा, अरे सॉरी डोरी लगानी है। तो डोरी देखिए मैंने ले रखी है, रेडीमेड डोरी थी। अगर आप चाहे तो फैब्रिक से भी डोरी बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैं हाफ हाफ कर दूँगी तो दो हमें इस तरह से दो डोरियाँ हमें मिल जाएंगी। इसके बाद हमें जो डिज़ाइन बनानी है मैं आपको बस उसका थोड़ा सा बता देती हूँ। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बता के रखा है उसको, उस डिज़ाइन को, फिर भी मैं आपको एक बार और बता देती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने फैब्रिक कट करके रखा हुआ है। इसका मेज़रमेंट मैं समझा देती हूँ। तो थ्री बाई थ्री का लिया हुआ है मैंने।
तो थ्री बाई थ्री का हमें राउंड लेना है। आप चाहे मैं इसको को फोल्ड करके दिखा देती हूँ तो इस तरह से आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए मैंने ट्रायंगल शेप में फोल्ड किया है, इसका मेज़रमेंट आप देख सकते हैं।
यहाँ से देखिए डेढ़ इंच, यहाँ से मतलब पूरा ये वन पॉइंट फाइव इंच का राउंड इस तरह से कट करेंगे तो थ्री इंच का हमें ये पूरा राउंड मिल के आएगा। तो इसको जो फैब्रिक है हमें दो फैब्रिक कट करने थे तो दो फैब्रिक कट करने के बाद इसको हमें राउंड में स्टिच करना है। बिल्कुल हमें राउंड चाहिए तो इसलिए हम थोड़ा सा रुक रुक के इसे बराबर से स्टिच करेंगे। आ, बिल्कुल ध्यान से स्टिच करना है, ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए। तो आप चाहें तो पहले पेंसिल से भी मार्क कर सकते हैं, उसके बाद आप इसे स्टिच कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने ये पूरे राउंड पे सिलाई लगा देनी है। हम सिर्फ वन इंच के लगभग फैब्रिक को नहीं स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ तक स्टिच कर लिया मैंने। यहाँ पे मैं लगभग हाफ़ इंच या वन इंच के लगभग हमें कपड़े को छोड़ देना है। उसके बाद हम थ्रेड निकाल देंगे। दूसरा वाला फैब्रिक भी हम सेम ऐसे ही स्टिच करेंगे। बिल्कुल बराबर से रखते हुए हमें दो फैब्रिक कट करने हैं। तो फैब्रिक को रखने के बाद अगर आपका प्रिंटेड फैब्रिक है तो आप उल्टा सीधा देख के स्टिच करिएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने ये पूरा स्टिच कर लिया है। मैंने यहाँ तक स्टिच कर लिया है और इसको हम पूरा स्टिच नहीं करेंगे, वन इंच के लगभग हम फैब्रिक को छोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से स्टिच कर लिया। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके राउंड पे छोटे छोटे इस तरह से कट लगाने हैं ताकि जब हम इसे टर्न करें तो ये अच्छे से फिनिशिंग के साथ टर्न हो, उसमें कुछ चुन्नट वगैरह ना आए। तो इसके लिए हम इसमें छोटे छोटे कट लगाएंगे। तो दोनों फैब्रिक पे हम इसी तरह से कट लगा लेंगे। अगर आपका फैब्रिक एक्स्ट्रा है तो आप इसे ट्रिम भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने कट कर दिया है। यहाँ पे जो मैंने जगह छोड़ी थी वहाँ से हम इसे फैब्रिक को सीधा कर लेंगे। बहुत आसानी से ये सीधा हो जाता है। अगर आप चाहें तो किसी चीज़ की हेल्प से भी आप इसे सीधा कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने ये बिल्कुल बराबर से रखते हुए यहाँ पे इसे मैंने सीधा कर लिया है। सेम ऐसे ही हम दूसरे वाले फैब्रिक को भी सीधा कर लेंगे। तो दोनों फैब्रिक को हमने सीधा कर लेना है। देखिए मैंने सीधा कर लिया और ये जो बचा हुआ जो खुला पीस था यहाँ पे हम स्टिच कर देंगे तो ये कवर हो जाएगा। तो सेम ऐसे ही हमने दोनों पीसेस को कर लेना है। तो देखिए मैंने सीधा करने के बाद इस पर मैंने आयरन कर लिया था। तो हमें इसका मिड निकालना है। मिड निकालने के बाद हमें इसको एक बार और इस तरह से बीच में से इसका हाफ और निकालना है। तो देखिए इस तरह से हम निशान लगा देंगे और जो इनके बीच में भी हम इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे तो हमें इक्वल इस तरह से निशान मिल जाएगा। ऐसे ही हम सेम इस तरह इस वाले फैब्रिक पे भी हम निशान लगा लेंगे। आप चाहे तो आयरन से भी आप इस तरह से निशान इसमें मिला मिल सकता है आपको। तो देखिए इस तरह से मैंने ये कर दिया है। अब हमें क्या करना है, इसमें इसके बीच में हमें कट लगाना है। तो बीच में से फैब्रिक को फोल्ड किया, फिर ट्रायंगल में फिर इस तरह से हम छोटा सा कट लगाएंगे तो ये हमें इस तरह से जगह मिल जाएगा डोरी लगाने के लिए। तो इसको डोरी को हम इसके अंदर अटैच करेंगे, इस तरह से रख देंगे। और फिर हमें क्या करना है, जो निशान थे उस पर हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए फैब्रिक को मैंने हाफ फोल्ड किया। फोल्ड करने के बाद यहाँ से हम इसमें सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इस पर सिलाई लगा देंगे तो डोरी भी इसके साथ ही अटैच हो जाएगी।
यहाँ पे मैंने कर दिया है। इसके बाद देखिए अटैच हो गई। फिर हमने जो दूसरा निशान था इसको भी हमें हाफ हाफ करके ही पूरा स्टिच करना है। हाफ हाफ करके स्टिच करोगे तो भी ये बहुत अच्छी सी डिज़ाइन बन के आएगी, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। देखिए ऊपर साइड पे मैंने स्टिच करा, फिर इसको यहाँ से मैं कट कर दूँगी। फिर जो देखिए यहाँ पे जो निशान जो हमने लगाए थे उस पे ही हमें इसे स्टिच करना है। तो देखिए यहाँ से भी मैं इसे स्टिच कर लूँगी बराबर से रखते हुए। ये देखिए यहाँ पे करके रख दिया मैंने, फिर यहाँ पे भी इसे मैंने अटैच कर लिया। ये जो लास्ट का जो निशान है उसे भी हम इसे स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से इसे भी हमने स्टिच कर लेना है। यहाँ से बराबर से रखा और यहाँ से रखते हुए हम इसमें सिलाई लगा देंगे। देखिए थोड़ा सा ये फैब्रिक थोड़ा सा मोटा हो जाता है तो आप थोड़ा सा खींच खींच के लगाओगे तो ये आसानी से ये लग जाएगा। देखिए स्टिच कर लिया मैंने इसको। इसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ। तो जो थोड़ा सा जो इसमें कट कर दूँगी डोरी को, इसे हम अब सीधी साइड को टर्न करेंगे। तो जो एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह है आप पहले से ट्रिम कर लीजिए, फिर इससे इसका लुक बहुत अच्छा आएगा। आप चाहे तो किनारे पे अगर लेस या कुछ लगाना चाहो तो आप लगा सकते हो, मोती वगैरह। तो देखिए यहाँ से मैं हो गया, मैं जो एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह है इसे मैं ट्रिम कर दूँगी। इस तरह से कट कर दिया, यहाँ से भी मैं इसे कट कर लूँगी। तो सारे थ्रेड को ट्रिम कर लेना है। उसके बाद अगर आप चाहे तो इसमें पर्ल भी लगा सकते हैं। तो दोनों डोरी मैं इसी तरह से रेडी कर लूँगी। तो देखिए इस तरह से मैंने अपनी ब्लाउज़ को बना के रेडी कर लिया है। आप ये डोरी देख सकते हो कितनी ब्यूटीफुल से लुक दे रही है। और जो ब्लाउज़ था आप उसे भी देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल ब्लाउज़ बन के मेरा रेडी हुआ है। तो इस तरह की ब्लाउज़ आप ज़रूर बना सकते हैं, बहुत ट्रेंड में है। तो hope you all like it. अगर आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो और thanks for watching, thank you.